नमस्कार ब्लैंक के स्टुडी चनल में आपका स्वागत है आज हम लोग ट्रेन चेप्टर का पार्टू करने जा रहा है जिसमें कुछ इंपोर्टेंट को देखते हैं तो आए देखते हैं को पहला कोशन है कि दो समान लंबाई का ट्रेन है जो किसी खंबे को साथ सेकंड और एक दूसरे को कितना समय में पार करेंगे मतलब दोनों एक दूसरे को क्या क्या कंडिशन होगा जब एक दूसरे को पार करेंगे तो यह दोनों एक ही तरफ चलेंगे पहला है जब एक ही दिसा में चल रहा है यह ऐसा चलेगा एक ही दिसा में जाहिर सा बात एक ज्यादा समय समय ले रहा है कम समय ले रहा है मतलब जो कम समय ले रहा है उसका स्पिट ज्यादा होगा तो पहले चला जाएगा तो ऐसा करने समय लोग कुछ नहीं करेंगे सिर्फ टू एकस वाई यह देखिए दोनों एक ही दिसा में था मतलब यहां पर माइनस हो जाएगा एकस माइनस वाई बस टू लिखें एकस कमान यह पहला दूसरा मतलब एकस टू सबन और यह नाइन बटा दोनों का अंतर साथ में सनौ गय किया है यह फिर नोव में से साथ गया दो अंतर लिखना हम लोगो यह कट गया मतलब तीरसाट सेकेंड लगेगा एक दूसरे को पाल करने में अब दूसरा कोश्चन है जब दोनों विप्रित दिसा में आ रही हो मतलब एक इधर से आ रही है एक इधर से और यह दूनों दू एक्स का वेलू सेवन वाई का वेलू नाइन नीचे में एक्स प्लस वाई मतलब साथ और नौशोला तो दो का पाड़ा में यह आठ बार में कर जाएगा मतलब साथ नौवा तीर सट बटा आठ यह हमारा वह उनसर अब नेक्स कोश्ण के तरब चलेंगे अब देखते हैं नेक कोनों किसी खंबे को तीन सेकेंड में पार कर जाती है मतलब एक खंबा है यह पहला ट्रेन है ट्रेन वन इसको लगता है कि तीन सेकेंड अजो दूसरा ट्रेन है उसको भी तीन सेकेंड लगता है लेकिन इसका जो स्पीड है कि स्पीड यह थिरी एक्स और इसका स्पीड जो अब देखिए अब हम लों को निकालना है कि जब दोनु ट्रैनिक दूसरे के विप्रीद दिशा में आ रहे हैं तो दोनु एक दूसरे का लंबाई को योगपल के बराबर का दूरी को कभर करेगी तो देखिए दूरी कैसे निकालेंगे दूरी बराबर समय गुना वेग तो पहला ट्रेन का लंबाई कितना हो जागा समय गुना वेग 3 सेकेंड गुना यी 3 मतलब 9X दूसरा ट्रेन का कितना होगा दूरी पहला ट्रेन का दूरी दूसरा ट्रेन का दूरी दिसा में जब पार करेगी तब दोनों का योगफल के बराबर दूरी पार करेगी तो दोनों का योगफल कितना होगा 9x और 12x मतलब 12x प्लस 9x अजो समय होगा वो कितना होगा इसका 3 सेकेंड है इसका भी 3 सेकेंड अब देखिए जो स्पीड है जब दोनों एक दूसरे का विप्रित दिसा में तरह करेगी तो इस्पीड जूड़ जाएगा का यह दोनों एक दूसरे का उल्टा है तो तीन एक्स विए चार एक्स साथ एक्स कितना हुआ 12 और 9 21 एक्स बटा 7 एक्स एक्स कट गया साथ यह एक आईस मतलब दोनों एक दूसरे को तीन सेकेंड में पार कर जाएगी नेक्स कुर्शन की तरफ चलते हैं और नेक्स कुर्शन देखते हैं देखिए प्रस्त नहीं कि निश्य दूरी तैक करने में कि आर दो यहें पार कि और बी का चाल का दूरुपाद तीन नौर चार ने मतलब कोई फीक्स दूरी है उसको तरफ टो ट्रेन कर रहा है पाहिला ट्रेन ए्यहां इसका समय का पादियाओह। दिया हुआ है जो समय है वह स्पीड का अनुपार का उल्टा हो गाशर तो अब बोला हुआ है A B से 30 मिनट jyadah लेता है मतलब धीद ये 3 है ये 4 है मतलब 1 कا माणाया 30 क्योंकि available 1 ज़्यादा लिया A बुला हुआ है B से 30 मिनट जादा लेता है तब बताना है A दूरी को कितना समय में पार करदेगा वह है A कितने दिन में पार करता है 4 इसका समय कितना हो गया लेकिन एक कमान तो 30 है इसलिए 30 से गुना करना पड़ेगा 30 बराबर 120 मिनट मतलब की 2 घंटा अगर यहीं पर रहता कि बी कितना समय लेता है तो बी का कितना होता यह 3 गुना 30 मतलब बी जो है 90 मिनट लेता आए नेक्स्ट कुश्चन देखते हैं कुछ सांदार इसी ट्रिक के साथ देखिए अगला प्रस्न है कि कोई ट्रेन स्टेशन ए से बी की यात्रा करती है और यात्रा करने का जो रप्तार है वो 60 किलोमेटर परती घंटा की है और जब बी से वापस आती है तब उसका रप्तार 72 किलोमेटर परती घंटा आए तो अगर वो जा रही है जाने में उसको 60 किलोमेटर परती घंटा कर अपतार है और आने में बहत्तर है तो जाहिए सा बात है वो ज्यादा स्पीड से आ रही है मतलब समय कम लगेगा तो समय कितना कम लग रहा है 30 मिनट कम लग रहा है तब बत टाइमि टाइम डिफरेंस है कि यह हम लोगरा फ़र्मुला देखिए इस्पीड बना है दोनों मेंसे कोई भी पूट कर सकते हैं कोई दिकत नहीं है इस्पीड बहुतर में दोनों को गुननफल है तीस मिनट को एक बड़ा दो घंटा लिख सकते हैं बारा का पाड़ा में यह पांच बार में कट जाएगा बारा पचे साथ दो का पाड़ा में कट जाएगा तो कितना आया पांच बुना चातीस मतलब जो दूरी था वह 180 किलोमेटर था मतलब दोनों स्टेशन का बीच का जो दूरी था 180 किलोमेटर था अब चलिए नेक्स कुश्ण में चलते हैं देखिए हमारा यह कोश्चन है कि कोई ट्रेन अपना गती को 20 किलोमेटर प्रती घंटा बढ़ा देता है तब वह अपना 600 किलोमेटर की यात्रा में एक घंटा अपना समय बचा लेगा अगर वह स्पीट बढ़ा दे रहा तो जाह देखिए मान लेते हैं कि स्पीड हमारा एस है एस एस वन कितना आ जाएगा एस और एस टू उसमें बोल लाएफ 20 किलोमेटर बढ़ा देंगे मादब एस टू हो जाएगा एस प्लस 20 एस प्लस 20 अब यहां पूट करते हैं देखिए एस एस प्लस 20 इसका वेल्यू पूट कर को सब्सक्राइब करते हैं जो मल्टिपल लायमें हैं यह दिखिए दोनों का अंतर जाइज साओ आते हैं यह एस है यह प्लस 20 है तो अंतर यह利b piece का इ 얼마나 ए एक का एक से गुणा कियें क्या आजाएगा दूरी यह था ना डिस्टेंस डिस्टेंस दूरी आ गया दूरी कितना है 600 600 लिख दियें अब देखें क्या होगा इस बटा वाला 20 को गुणा हो जाएगा मतलब 20 गुना 600 मतलब बार चे दूना बारा तीन ठोजीरो ठीक है अब देखिए एस कमाने साथ क्या बेठाएंगे कि 12000 आ जाए इसको मैं लिख सकते हैं 120 गुना एक सो 20 का अंतर हो जाएगा यहां भी 20 का अंतर है एक टो एस है एस प्लस बीस है तो जाहिड सा बात है कि जो प्लस 20 है उदर ज्यादा जो वी से वही इक्वल होगा मतलब एस प्लस 20 का मान एक सुबीस आएगा और एस का मान सव आएगा यह सेटिस्फाइग कर रहा है हम लोग आप्शन से भी उठा कर देख पाएंगे मतलब जो हमारा स्पीड आया है वह 100 किलो मेटर प्रती आवर है आई यह नेक्स सोचन देखते हैं और नेक्स सोचन देखते है देखेए बोला हुआ है कोईट्रेन इस्टेस्चन A से B तक चलती आए अगर वह अपना गती 6 किलो मेटर प्रती घंटा बढ़ा दे तो 48 कंता कम समय में देख़एगी अगर वो अपना गर्ती 6 km प्रती घंटा घटा दे तब उसको 6 घंटा जादा समय लगेगा तब बताना है station A से station B की दूरी कितना है अभी अभी हम लोगों ने देखा था distance का क्या formula था S1 S2 divided by S1 minus S2 गुना time difference ये था formula इसी पर चलेंगे आप देखिये क्या करते है हम लोग मान लेते हैं कि speed है S तो पहला condition क्या है A और B का जो दूरी है दोनों condition में same होगा काई कि station का दूरी बदलेगा नहीं तो क्या होगा S बोला है 6 km प्रती घंटा बढ़ा दिया तो ये S plus 6 हो जाएगा दोनों का अंतर अंतर तो 6 ही होगा टाइम कितना लग रहा है 4 घंटा कम लग रहा है बराबर गुना 4 और इधर क्या होगा speed S है और 6 km प्रती घंटा घटा दे रहा है मतलब S minus 6 हो जाएगा अंतर तो यहां भी 6 होगा काई कि 6 घंटा अधिक लग रहा है गुना 6 खेचे कैंसेल S S कैंसेल 2 दूना 4 दूतिया 6 अब इसको सॉल्प करते हैं 2S plus 12 बराबर 3S minus 18 यहां से S का value मिला 30 यह speed 30 है speed 30 आ गया अब चलिए distance निकालते हैं speed 30 बठाए 30 30 में 6 जोड़ देंगे 36 36 divided by 6 4 6 का पाड़ा में 6 वार में 36 कटेगा ठीक है 6 24 24 या बात्तर बात्तर और यह 0 बचावा 0 मतलब दोनों station का बीच का जो दुरी होगा 720 किलोमेटर होगा आए नेक्स कोशन की तरफ चलते हैं और नेक्स कोशन देखते हैं क्या है आज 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 कोशन है कि एक इस्थिर गरती से रेल गाड़ी चलता है जो 96 मीटर लंबा प्लेटफर्म को 12 सेकड़ में पार करता है और 141 मीटर लंबा प्लेटफर्म को 15 सेकड़ में पार करता है तब बताना है कि रेल गाड़ी का लंबाई कितना है देखिए दोनों में क्या है इस्थीर गतिया मतलब इस्पीड दोनों का समान है इस्पीड मतलब दूरी वटा समय तो दूरी कितना तई करेगा प्लेटफॉर्म के लंबाई और ट्रेन अपना लंबाई खूद तो एक्स प्लस स्यानबे है समय कितना बारा सेकेंड तो बारा से भाग दिये यह एक्स तो तो त्रेन का खूद के लंबाई और एक्स तालीस मीटर लंबा ब्लेटफॉर्म उसको तो यह करेगा पंद्रे सेकेंड में अब देखिए तीन चोग बारा तीन पज़े पंद्रा यहां से क्रोस मल्टिप्लाई करते हैं कि पांच एक्स बराबर नो सो साट को पांच से गुना करेंगे कि पांच एक्स माइनस चार एक्स मतब शिर्फ एक्स बचेगा 564 माइनस 480 बराबर 84 मतलब जो रहल गाड़ी के लंबाई है वो है 84 मीटर अब आज का सेशन नहीं पर खतम करते हैं अब मिलते हैं कल अगले टॉपिक के साथ आप हमारा चैनल सब्सक्राइब कर दें धन्यवाद